न mehndi, न इंडिगो, न घंटों बैठना, न कोई पैक लगाना। दोस्तों बस इससे आपको करना है मालिश और आपके सफ़ेद बाल जड़ से काले।
वेलकम करती हूँ Niidhi kitchen lifestyle channel पे। दोस्तों उम्मीद करती हूँ आप और आपके परिवार वाले सारे सुरक्षित होंगे। तो आज मैं आपके साथ कोई ताम झाम वाली रेमेडी नहीं शेयर कर रही हूँ, बस आपको इस तेल को बनाना है एक पाउडर मिक्स करके और ये बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। मैं खुद इसे अप्लाई करती हूँ और इसका रिज़ल्ट मुझे बेस्ट मिला है, इसलिए मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ एंड प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। पास ही दिखेगा एक छोटा सा बेल बटन, उसे दबाना न भूलिएगा ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक आते रहेगी। वीडियो अगर पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो दोस्तों आपको सामने स्क्रीन में दिख रहा होगा, जैसे मैं मसाज करते हुए इसे अप्लाई कर रही हूँ ना, बिल्कुल उसी तरह आपको अच्छी तरह से मसाज करना है, अप्लाई करना है, अपने hair रूट से पूरे hair पर अप्लाई कर लेना है। और मैं आपको ये बता दूं कि अगर आप बेस्ट रिजल्ट चाहते हैं ना तो हफ्ते में इसे दो बार ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। रात भर इसे छोड़ दीजिएगा अप्लाई करने के बाद, मसाज करने के बाद नेक्स्ट डे आपको शैम्पू करना है। तो देख लेते हैं इस तेल को बनाना कैसे है। तो इस
रेमेडी को बनाने के लिए आपको सबसे पहले एक बाउल चाहिए और यहाँ पे एक चम्मच इतना ये पाउडर ऐड कर देना है। ये एक ऐसा जड़ी बूटी है जो कि आपके सफ़ेद हुए बालों को जड़ से काला बनाता है। तो दोस्तों ये जो पाउडर है ना, ये है जड़ी बूटी पाउडर, जटामांसी पाउडर, जो कि आपको ईज़िली मिल जाएगा मार्केट में। आप ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं, जटाओं में आती है इसकी जड़ी बूटी, उसे भी आप लाके ग्राइंड करके पाउडर फॉर्म में बना सकते हैं। ये हंड्रेड परसेंट वर्क करता है आपके सफ़ेद बालों पे, बालों को जड़ से काला बनाता है, मजबूत बनाता है और घना बनाता है। तो आपको लेना है एक चम्मच। ये जो रेमेडी है ना, झटपट बन के रेडी हो जाती है। अब यहाँ पे आपको डालना है थोड़ा थोड़ा करके सरसों का तेल। मैं मस्टर्ड ऑयल डाल रही हूँ। दोस्तों ये हमारे बालों को जड़ से मजबूत बनाता है। अगर आप इस्तेमाल नहीं करते हैं सरसों का तेल तो इसकी जगह पे आप जो भी तेल इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि कोकोनट ऑयल, उसे भी आप ऐड ऑन कर सकते हैं, तिल का तेल उसे भी ऐड ऑन कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे डेढ़ चम्मच इतना डाली हूँ सरसों का तेल और इसे बहुत ही अच्छे से आपको मिक्स करना है। मिक्स करके आप चाहे तो एक कंटेनर में इसे ज़्यादा क्वांटिटी में बना के रख दें, शीशे वाले जार में आप बना के रख दें और जब भी आपको hair ऑयलिंग करना हो रात में अच्छी तरह से मसाज करते हुए इसे बालों के जड़ों पे लगा लेना है। उसके बाद पूरे बाल पे आपको इसे लगा लेना है, रात भर रहने देना है और नेक्स्ट डे आपको शैम्पू कर लेना है। बहुत ज़्यादा सफ़ेद बाल है तो जैसे कि मैं स्टार्टिंग में बताई, हफ्ते में इसे दो बार ज़रूर लगाइएगा, वैसे एक बार भी लगाइएगा तो आपको इसका रिज़ल्ट दिख जाएगा। Thank you, have a nice day.